आज के बाद मैं ऐसे सवालों का जो है मैं आप लोगों को एक सीधा का सीधा शॉर्टकट बताता हूँ, ठीक है। जब भी ऐसी संख्याएं हैं और जिनके ऊपर छज्जा लगा हुआ है या जिनके ऊपर बार लगा हुआ है, को इसको जोड़ रहे हो घटा रहे हो, तो ऐसे केस में दो तरीके से दो ही पॉइंट ध्यान रखेंगे और हमारा उत्तर आ जाएगा। जो पहला पॉइंट वो होता है ये ये बोलता है कि यहां पर मैक्सिमम कितने संख्याओं पर छत लगा हुआ है। आप बोलेंगे सर यहां एक संख्या पर छत लगा है, यहां पर दो संख्याओं में छत लगा है, यहां एक, यानी मैक्सिमम जो है सर दो संख्याओं में छत लगा है, यानी हमें जो हमारा आंसर होगा उसमें कम से कम कम से कम दो संख्या पर छत होना चाहिए। इसके पे एक संख्या में छत है, इसको काट दो, ठीक है। यहां तीन संख्याओं में छत है, इसको काट दो, ठीक है। बच गया हमारा ऑप्शन ए और option D. Point number two की बात करते हैं यहां पर, तो पॉइंट नंबर टू हमारा यह बोलता है, ध्यान से समझना, बिंदु के बाद कितनी ऐसी संख्याएं हैं जिस पर छत नहीं है। तो यहां बिंदु के बाद एक भी ऐसी संख्या नहीं है जिस पर छत नहीं है। यहां बिंदु के बाद एक संख्या है, यहां बिंदु के बाद एक संख्या है, यानी हमारा जो आंसर होगा उसका पक्का डेसिमल के बाद एक संख्या ऐसी होगी जिस पर छत नहीं होगा। यहां देखो तो डेसिमल के तुरंत बाद जिस संख्या है उस पर छत है, मतलब यह भी उत्तर नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा।